हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel medical Gyan में। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो उन लोगों के लिए है जिनका गला बार बार ख़राब रहता है या फिर गला बैठ जाता है या फिर गले में सूजन रहती है, गले में खराश रहती है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो ऐसे उपाय जिससे आप घर पे ही अपना के और अपने गले को ठीक कर सकते हैं बिना किसी दवाई के, और पहले या दूसरे डोज में ही आपको जो है वो फ़र्क दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो कारण है गला ख़राब होने का वो ज़्यादातर क्या कारण रहते हैं। दोस्तों, जो बेसिकली जो कारण रहते हैं वो कभी ठंडा गर्म, कभी आपने गर्म खा लिया फिर उसके बाद आपने अचानक से ठंडा खा लिया, उस वजह से भी गला ख़राब हो जाता है, या फिर आपने ज़्यादा बोल लिया जिसकी वजह से आपका गला बैठ जाता है, या फिर कुछ ऐसा इन्फेक्शन हो गया गले में, टॉन्सिलाइटिस वगैरह हो गया है जिसकी वजह से आपका गला ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं। कई कई बार गले में सूजन भी आ जाती है, अगर आप यहाँ से फील करेंगे तो आपको सूजन से भी महसूस होती है। लेकिन दोस्तों, अगर आपको ऐसा होता है तो हम दो नुस्खे आज बात करेंगे जिनको आप घर पे ही अपना के, जो आपको घर में ही मिल जाएगा, उससे आप अपने गले को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो नुस्खा है वो है, पहला जो उपचार है वो है कि आप घर में ही मेथी दाना मेथी दाना लेंगे, ठीक है। मेथी दाना लेके उसको पानी में डालेंगे, मेथी दाने को पानी में डाल लेंगे, पानी में। उसके बाद में इसके अंदर नमक डालेंगे, सीधा नमक, नमक डालेंगे उसके अंदर, नमक डालेंगे, इनको फिर उबालेंगे, बॉईल करेंगे, उबालना इनको, ठीक है। उबालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए रख देना है ताकि इतना ठंडा हो जाए ये कि जिससे कि आप गरारे कर सकते हैं, यानी गार्गिल कर सकते हैं। इससे आपको गरारे करने हैं। मेथी दाने को पानी में डाल के और थोड़ा सा सिंधा नमक उसमें डाल के आपको उबालना है। उबालने के बाद उसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देना है। उतना ठंडा रखना है जितना कि आप उससे गरारे कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये नुस्खा अपनाते हो तो आपको पहली बार गरारे करने से ही आपको फ़र्क दिखना महसूस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, जो दूसरा जो उपचार है वो 250 मिलीलीटर आपको मिल्क लेना है, यानी आधा कप आपको दूध लेना है। उसमें एक आधा चम्मच हल्दी डालना है और आधा चम्मच अदरक का पाउडर यानी जिंजर का पाउडर डालना है। उसको उबाल लेना है और आपको ठंडा करके जितना आप पी सकें, मतलब उतना ठंडा कर लेना जितना आप पी सकें, उसको पीना है। ये 2-3 दिन करने से आपको गले में आराम होना स्टार्ट हो जाएगा और आपको गले में आराम हो जाएगा बिना किसी दवाई के। दोस्तों, दवाई लेते हैं तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, लेकिन ये घरेलू उपाय है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो दो उपचार हैं। पहला उपचार था कि इसमें मेथी दाना पानी में डाल के और उसमें सेंधा नमक डाल के आपको उबाल लेना है और उसके बाद उससे गरारे करने हैं। दूसरा जो है वो 250 मिलीलीटर यानी आधा कप दूध लेना है, उसमें एक चम्मच या फिर आधा चम्मच हल्दी डाल के और जो अदरक का पाउडर है, सूखी अदरक का पाउडर लेना है, वो मिक्स कर देना है, उबाल के और उसे ठंडा करके पी लेना है। इससे आपके गले में दोस्तों 99% चांस है कि आपके गला जो है ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।